तो ये Charles Dickens की नोवेल ग्रेट एक्सपेक्टेशंस का Part-2 है, जिसका पार्ट फर्स्ट मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ। अगर आपने वो Audiobook नहीं सुनी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, अभी जाकर सुन लीजिए। शुरू करते हैं आज का पार्ट।
अब ऐसे ही पिप की ज़िंदगी के और कुछ साल गुजर गए। मतलब कि जब इसने उस बदमाश की मदद की थी वो किस्सा तो ख़त्म हो गया। खैर, इसने पढ़ना लिखना शुरू कर दिया। खुद तो पढ़ नहीं पाता था। एक अनाथ लड़की थी इसी की तरह, बेडी नाम की, वो इसे पढ़ना लिखना सिखाती थी, लेकिन ये सीख नहीं पाता था ढंग से। कुछ लेटर्स लिखता था अपने बहनोई जो को, उसे दिखाता था तो वो बेचारा पढ़ नहीं पाता था, वो पढ़ा लिखा नहीं था। वो अपने बचपन की कहानियाँ सुनाता था इसको। ये पूछता था कि आप पढ़े लिखे हो, तो वो बोलता था कि नहीं, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, क्योंकि मेरे फादर शराबी थे, लेकिन फिर भी एक अच्छे आदमी थे, अच्छे दिल के आदमी थे। अब इसका बहनोई इसको देखकर बड़ा खुश होता था कि पिप तो कम से कम पढ़ रहा है। अब दोस्तों, मैंने आपको बताया था वो अंकल पम्बलचुक जो थे, जो क्रिसमस के दिन इनके घर पे आए थे, वो आकर इनको बोले एक दिन कि एक अमीर लैंडलेडी है मेरी, मिस हैविसम नाम है उनका, बिल्कुल अलग से इलाके में रहती है। वो कोई छोटा सा बच्चा ढूंढ रही है जो उनके घर में उनकी बेटी के साथ खेल ले। तो मुझे आपके पिप का ख्याल आया। पिप की दीदी तो मतलब इसकी बहन तो पागल ही हो गई कि मेरा भाई अगर इन अमीर लोगों के घर जाएगा तो मतलब इसका फ्यूचर ही बन जाएगा, शायद कुछ अच्छा हो जाए। तो जल्दी जल्दी ये पिप को नहलाने लगी, तैयार करने लगी, अच्छे कपड़े पहनाए। पिप पहली बार अपने बहनोई से, जो से इतना दूर जा रहा था। अंकल पम्बलचुक अपने साथ में ले गए उसको। अब मिस हैविसम से मिलने से पहले अंकल पम्बलचुक ने उसे ठीक से सिखा दिया कि क्या-क्या करना है, कैसे बिहेव करना है। और जब ये मिस हैविसम के घर गया तो देखा बहुत बड़ी सी बिल्डिंग, बहुत ही बड़ा घर, एकदम बंगला ईंटों से बना हुआ, लेकिन कुछ पुराना सा लग रहा था। अंदर जाते ही अंकल ने डोर बेल बजाई। एक जवान सी औरत ने दरवाज़ा खोला। ये अंदर गए तो एकदम झक अंधेरा, कैंडल्स जल रही थी घर में। फिर एक दरवाजे के अंदर गया पिप, अंदर जाके एक कमरे में गया तो देखा मिस हैविसम, जो एक बूढ़ी औरत थी, अधेड़ उम्र की औरत, जिसने एक येलो कलर का वेडिंग गाउन पहना हुआ था, वो गाउन जो शादी वाले दिन पहनते हैं। वो अपनी ड्रेसिंग टेबल पर बैठी थी। उसने पिप को इशारे से अपने पास बुलाया और पूछा, बच्चे डर क्यों रहे हो? चलो मैंने तुम्हें यहाँ पर खेलने के लिए बुलाया है ना, तो खेलो। फिर मिस हैविसम ने अपनी बेटी को वहाँ पर बुलाया जिसका नाम था एस्टेला। एस्टेला एक बड़ी खूबसूरत सी लड़की थी, पिप की ही उम्र की, जिसके साथ बैठकर ये कार्ड्स खेलने लगा। लेकिन एस्टेला बोली कि इसकी शक्ल तो देखो, कितना गंदा लड़का है ये, कपड़े देखो इसके।
आखिर मिस हैविसम ने पिप से पूछा कि कैसी लगी एस्ट्रेला मेरी बेटी? तो वो बोला, सच कहूँ तो बहुत ही घमंडी है। पिप को यहाँ इस लड़की के साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि एस्ट्रेला बहुत ही बदतमीज लड़की थी और ये लड़का था इमोशनल तो रोने लगा। इसके बाद ये गार्डन में घूमने लगा, जिसकी दशा खराब थी। घर पहुंचा तो सीधे इसकी दीदी ने इससे यही सवाल जवाब पूछना शुरू कर दिए कि मिस हैविसम कैसी थी, उनका घर कैसा था। ये सारे सवालों के झूठे झूठे जवाब देने लगा। लेकिन बाद में इसने अपने बहनोई जो को तो बता ही दिया कि एक्चुअली वहाँ पर क्या क्या हुआ था और लड़की कैसी घमंडी है वो। अब ये तो वापस आ गया, लेकिन वो लड़की और उसकी की हुई बेइज्जती इसके दिमाग में घूमने लगी, इसके दिमाग से जा नहीं रही थी। ये खुद को छोटा फील करने लगा और उन अमीरों को बड़ा फील करने लगा। और मन ही मन में इसने सोच सोच के ये ठान लिया कि अब मैं भी उस लड़की के लेवल का बनूंगा। अपनी दोस्त बिड़ी से बोला कि मुझे पढ़ाओ, जो कुछ भी तुम जानती हो मुझे पढ़ाओ। ये स्कूल जाने लगा, खूब पढ़ने लगा, पढ़ने में पूरा ध्यान दे रहा था। और एक दिन ऐसे ही इसने स्कूल से आते हुए देखा कि एक आदमी, एक स्ट्रेंजर इसे देखा। देखने में पता नहीं क्यों वो स्ट्रेंजर उस बदमाश जैसा लग रहा था जिसकी शुरू में इसने मदद की थी। ठीक है, तो ये स्कूल जाने लगा, खूब पढ़ने लगा। फिर वो स्ट्रेंजर इसे दिखा नहीं। पूरे एक हफ्ते के बाद में ये वापस मिस हैविसम के घर गया। वहाँ जाकर इसने देखा कि मिस हैविसम के कुछ रिश्तेदार वहाँ पर आए हुए थे। एस्टेला भी इसे वहाँ पर मिली। इसने नोट किया कि इस घर के लोग और इस घर में आए हुए सारे रिश्तेदार सारे के सारे घमंडी हैं। आज मिस हैविसम का बर्थडे है, इसलिए सारे रिश्तेदार उनसे मिलने आए, जो हर साल इसी दिन आते हैं। उनके जाने के बाद पिप एस्टेला के साथ कार्ड्स खेलने लगा। पीछे बैठी मिस हैविसम अपनी बेटी की तारीफ़ें करने लगी कि मेरी बेटी तो कितनी खूबसूरत है, ये सब चीज़ें। पता नहीं ये दोनों माँ बेटी चाहती क्या है आखिर पिप से। जाते जाते मिस हैविसम कि किसी नौकर से उसकी लड़ाई हो गई। इसका इसे डर लगा कि वापस कल आऊँगा तो मिस हैविसम इसे डांटेगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। लगभग आठ दस महीनों तक ऐसे ही ये मिस हैविसम के घर जाता रहा, जाता रहा, एस्टेला के साथ खेलता था। मिस हैविसम बार बार इसके सामने एक ही बात बोलती थी, बार बार एक ही बात बोलती थी कि मेरी बेटी कितनी खूबसूरत है। आखिर ये औरत चाहती क्या थी पिप से? पिप हमेशा मिस हैविसम के सामने अपने बहनोई की तारीफ़ करता था, जैसे ये अपनी बेटी की तारीफ़ करती थी, ये अपने बहनोई की तारीफ़ करता था कि मेरा बहनोई जो है, जो वो बहुत अच्छा आदमी है। मिस हैविसम ने एक दिन बोल ही दिया कि मैं देखना चाहूँगी तुम्हारे बहनोई को। और मिस हैविसम के कहने पर अगले दिन इसका सीधा साधा बहनोई आया मिस हैविसम के बड़े से बंगले पर। बड़ा घबराया हुआ था क्योंकि इससे पहले कभी भी वो इस तरह से किसी बड़ी जगह पर आया नहीं था। मिस हैविसम जब सवाल जवाब इससे पूछने लगी तो बड़े अजीब ढंग से ये बोलने लगा।
जिससे पिप को बड़ी शर्म सी आने लगी। आखिर मिस हैविसम ने पूरी बात ख़त्म करने के बाद में बोल ही दिया पिप को कि ये लो तुम्हारे पैसे और आज के बाद यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है। और इसके बाद ये और इसका बहनोई दोनों वापस आ गए। अब क्या हुआ इसके बाद पिप के साथ में? पिप जो इतनी छोटी-छोटी बातों में बुरा मान जाता है, जब मिस हैविसम ने इतनी बड़ी बात बोल दी तो अब उसकी मानसिकता पर क्या असर पड़ेगा और वो क्या करेगा, देखेंगे नेक्स्ट पार्ट में।